देखिए, ऐसा है, पहले तो मैं आपके माध्यम से, मीडिया भाई बंधुओं के माध्यम से ऑनरेबल लेफ्टिनेंट गवर्नर जो हमारी यूटी J&K के हैं मनोज सिन्हा जी, उनका धन्यवाद करता हूँ, thanks extend करता हूँ कि उन्होंने जो सब इंस्पेक्टर्स के एस्पिरेंट्स थे पूरी J&K यूटी के, उनके ग्रीवांस को to a particular extent redress किया है। उनकी डिमांड थी कि 2016 के बाद पाँच साल के बाद ये रिक्रूटमेंट प्रोसेस इनिशिएट हुआ है, तो मिनिमम एज 18 साल, मैक्सिमम एज 28 साल रखी है। तो वो कहते हैं कि जब स्टेट गवर्नमेंट ने, जब यूटी नहीं बनी थी 2005 में Jammu and Kashmir reference of vacancies to recruitment agencies rules 2005 बनाए। उन रूल्स का रूल टू कहता है कि साल में कम से कम एक बार डायरेक्ट रिक्रूटमेंट वैकेंसी जो हैं वो नॉन गेस्टेड एसएसआरबी को रेफर होनी चाहिए और गेस्टेड जो है पब्लिक सर्विस कमीशन को रेफर होनी चाहिए, राइट। और यहाँ पे रिक्रूटमेंट बोर्ड जो पुलिस का था वो अपना था, वो एसएसआरबी को रेफर नहीं करते थे। जब एग्जीक्यूटिव और आर्म्ड के सब इंस्पेक्टर्स की सीनियरिटी का डिस्प्यूट हुआ तो सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल बेंच ने कहा कि एग्जीक्यूटिव और आर्म्ड की सीनियरिटी सेपरेट नहीं हो सकती। उसको मद्देनजर रखते हुए मैं एक बार फिर thanks extend करता हूं, धन्यवाद एक्सटेंड करता हूं ऑनरेबल लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा जी का। उन्होंने रूल्स अमेंड किए और उसमें कहा कि सब इंस्पेक्टर्स की वैकेंसी चाहे वो किसी भी विंग की होगी, वो रिक्रूटमेंट बोर्ड पुलिस का नहीं करेगा, वो एसएसआरबी करेगा। साथ में ही ये चाहिए था कि वहां 18 से जो एज रखी थी मिनिमम, उसको मिनिमम 21 करना चाहिए था, इनको 31 या 32 करना चाहिए था मैक्सिमम को। वो चूंकि उनके संज्ञान में नहीं आया, अब इन बच्चों ने ग्रीवांस अपना प्रोजेक्ट किया कि हमारे पाँच साल जो हमें पांच अपॉर्चुनिटीज मिलनी थी, ये बैग नहीं कर रहे। ये रूल्स जो बने हैं statutory rule under the constitution, जो हमारी J&K का कॉन्स्टिट्यूशन था उसके अंडर ये रूल बने हैं। ये इनका स्टैट्यूटरी राइट था कि हमें पांच चांसेस पांच साल में मिलते। ये ग्रीवांस इन्होंने प्रोजेक्ट किया, मेरे पास भी आए, आपने भी उनकी ग्रीवांस को आगे हाईलाइट किया और एलजी साहब ने उनको दो साल की रिलैक्सेशन दी, हालांकि बनती पांच साल की थी। मैं एक बात बता दूं, ये जो डिसीजन है अभी ये फॉर्मल डिसीजन नहीं हुआ, ये एलजी साहब की एक कमिटमेंट है। अभी डिसीजन होना है, फॉर्मल अमेंडमेंट होनी है, एसआरओ निकलना है। तो मैं आपके माध्यम से ये कहता हूं कि एलजी साहब को रिक्वेस्ट करता हूं, चूंकि अभी टाइम है, अभी दो साल जिनको एक्सटेंशन मिली है उनके लिए भी रूल्स अभी निकलने हैं। तो रूल्स निकालने से पहले जो ये बच्चे जो तैंतीस साल की एज के लिए, मैक्सिमम एज के लिए रिक्वेस्ट कर रहे हैं, ये इनका ग्रीवांस इसी एक्शन में रिड्रेस कर दिया जाए।